नमस्कार। आदर्श शिक्षण संस्थान नागौर द्वारा संचालित ऑनलाइन कक्षा में आप सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। पिछली ऑनलाइन कक्षा में हमने सुदामा चरित काव्य के चतुर्थ एवं पंचम काव्यांशों का अध्ययन किया था। आज हम सुदामा चरित काव्य के छठे काव्यांश का अध्ययन करेंगे। काव्यांश छः। के वह टूटी सी छानी हती, कह कंचन के अब धाम सुहावत। के पग में पनही न हती, कह ले गजरा गजराजहु ठाडे महावत। भूमि कठोर पे रात कटे, कह कोमल सेज पे नींद न आवत। के जुड़तो नहीं कोदो सवा, प्रभु के प्रताप ते दाख न भावत। काव्यांश छह एक बार पुनः। के वह टूटी सी छानी हती, कह कंचन के अब धाम सुहावत। के पग में पनही न हती, कह ले गजराजहु ठाडे महावत। भूमि कठोर पे रात कटे, कह कोमल सेज पे नींद न आवत। के जुड़तो नहीं कोदो सवा, प्रभु के प्रताप ते दाख न भावत। शब्दार्थ, छानी, झोपड़ी, कंचन, धाम, सोने के महल, कठोर, सख्त, प्रताप, कृपा, पनही, जूता, महावत, हाथीवान, जुरत, जुटना या प्राप्त होना। प्रसंग। प्रस्तुत काव्यांश हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन में संकलित नरोत्तम दास जी द्वारा रचित काव्य सुदामा चरित से लिया गया है। इस काव्यांश में कवि ने कृष्ण जी द्वारा प्राप्त सहायता के बाद सुदामा को होने वाली दुविधा के बारे में बताया है। व्याख्या। प्रस्तुत काव्यांश में कवि कहते हैं कि के वह टूटी सी छानी हती, कह कंचन के अब धाम सुहावत। कहते हैं कि सुदामा के पास पहले तो एक टूटी हुई सी झोपड़ी थी, लेकिन अब उनको सोने के महल कहाँ शोभित होने वाले हैं। के पग में पहनी न हती, कह ले गजराजहु ठाडे मावत। पहले पैरों में पहनने के लिए जूते भी न थे, लेकिन अब उनको कहीं भी जाने के लिए हाथियों की सवारी होती है, अर्थात सवारी के साधन उपलब्ध है। भूमि कठोर पे रात कटे, कहें कोमल सेज पे नींद न आवत। कि पहले कठोर भूमि पर रात काटनी पड़ती थी, अर्थात सोने के लिए बिस्तर भी नहीं थे, लेकिन अब सुकोमल सेज पर नींद नहीं आती है। जहां पहले तो ये स्थिति थी कि उनके खाने के लिए घटिया किस्म के चावल भी उपलब्ध नहीं थे। कि जुड़तो नहीं कोदो सवा, प्रभु के प्रताप ते दाख न भावत। लेकिन अब भगवान श्री कृष्ण की कृपा से उन्हें किशमिश मेवा उपलब्ध है, फिर भी वे उन्हें अच्छे नहीं लगते हैं। कहने का तात्पर्य है कि सुदामा को बिना बताए भगवान कृष्ण ने उनकी सहायता कर दी थी और उस सहायता से उनको भी दुविधा होने लग गई थी कि पहले उनके पास टूटी हुई सी झोपड़ी थे, अब वहाँ पे उनके लिए एक सुंदर सोने का महल बन गया है। पहले उनके पहनने के लिए जूते नहीं थे, अब उनको चलने की आवश्यकता नहीं, उनकी सवारी के लिए हाथी घोड़े वहाँ पे तैयार रहते हैं। पहले कठोर भूमि पे रात काटनी पड़ती थी, लेकिन अब वहाँ पे अच्छे अच्छे बिस्तर, कोमल बिस्तर हो गए हैं। पहले उनको खाने के लिए दो दो समय चावल भी नसीब नहीं होते थे, लेकिन अब भगवान की कृपा से उनको दाख और मेवे प्राप्त हो गए हैं, जो फिर भी उन्हें अच्छे नहीं लगते हैं। इस प्रकार से काव्यांश छह पूरे हुए। इन सभी काव्यांशों में से तीन प्रश्न पहले आपको करवा दिए हैं, अभी तीन प्रश्न और बाकी है जो देखते हैं। प्रश्न अभ्यास, प्रश्न संख्या चार। द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा मार्ग में क्या क्या सोचते जा रहे थे? वह कृष्ण के व्यवहार से क्यों खिज रहे थे? सुदामा के मन की दुविधा को अपने शब्दों में प्रकट कीजिए। उत्तर, द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा का मन बहुत दुखी था। वे कृष्ण द्वारा अपने प्रति किए गए व्यवहार के बारे में सोच रहे थे कि जब वे कृष्ण के पास पहुँचे तो कृष्ण ने आनंद पूर्वक उनका सत्कार किया। क्या वह सब दिखावटी था? यही बातें सोचकर सुदामा परेशान हो रहे थे। वे कृष्ण के व्यवहार से खिंच रहे थे क्योंकि केवल भावनाओं संबंधों द्वारा ही श्री कृष्ण ने सुदामा को खाली हाथ भेज दिया था। वे तो कृष्ण के पास जाना ही नहीं चाहते थे, लेकिन उनकी पत्नी ने उन्हें जबरदस्ती मदद पाने के लिए कृष्ण के पास भेज दिया। उन्हें इस बात का पछतावा भी हो रहा था कि मांगे हुए चावल जो कृष्ण को देने के लिए भेंट स्वरूप लाए थे, वे भी हाथ से निकल गए और कृष्ण ने उन्हें कुछ भी नहीं दिया। प्रश्न संख्या पाँच, अपने गांव लौटकर जब सुदामा अपनी झोपड़ी नहीं खोज पाए तब उनके मन में क्या विचार आए, कविता के आधार पर लिखिए। उत्तर, द्वारका से लौटकर सुदामा जब अपने गांव वापस आए तो अपनी झोपड़ी के स्थान पर बड़े बड़े भव्य महलों को देखकर सबसे पहले तो उनका मन भ्रमित हो गया। फिर उन्होंने उनके मन में विचार आया कहीं वे घूम फिर कर वापस द्वारका तो नहीं चले आए। फिर सबसे पूछते फिरते अपनी झोपड़ी को ढूंढने में लग गए। प्रश्न संख्या छह, निर्धनता के बाद मिलने वाली संपन्नता का चित्रण कविता की अंतिम पंक्तियों में वर्णित है, उसे अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर, निर्धनता के बाद श्री कृष्ण की कृपा से सुदामा को धन संपदा मिलती है। जहाँ सुदामा की टूटी फूटी सी झोपड़ी हुआ करती थी, वहाँ अब स्वर्ण भवन शोभित है। जहाँ पहले पैरों में पहनने के लिए चप्पल जूते तक नहीं थे, अब वहाँ पैरों से चलने की आवश्यकता ही नहीं, क्योंकि घूमने के लिए हाथी घोड़े हैं। पहले सोने के लिए केवल यह कठोर भूमि थी और आज कोमल सेज पर नींद भी नहीं आती है। पहले खाने के लिए चावल नहीं मिलते थे और आज प्रभु की कृपा से खाने को किशमिश मेवे भी उपलब्ध है, लेकिन वे अच्छे नहीं लगते हैं। इस प्रकार से पाठ सुदामा चरित काव्य पूरा हुआ।
इसके प्रश्नोत्तर एवं शब्दार्थ पहले भी आपको दिए हुए हैं और इस भाग में भी दिए हुए हैं, ये आप सब अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। अगली ऑनलाइन कक्षा में हम अगले पाठ जहाँ पहिया है के बारे में अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।